Hello traders and welcome to the studio members. Infosys को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। IT sector का स्टॉक है। बहुत ज़्यादा चांस है कि इन्फोसिस आज हमें एक अच्छा मूव दिखाएगा, बिकॉज ये जो स्विंग हाई है, इस स्विंग हाई के ऊपर अगर एक भी कैंडल ने हाई वॉल्यूम के साथ कंफर्मेशन देने के बाद में सस्टेनेबिलिटी दिखाई तो प्राइस और भी अपसाइड की तरफ मूव दिखा सकता है। मिनिमम जो मूव होना चाहिए वो 0.7% से लेकर के 1% के आसपास का मूव होगा, जो मेरा अपना अंदाज़ा है। आज के वीडियो में जो चीज़ हम देखने की कोशिश करेंगे वो है False Breakout. किस तरह से False Breakout आपके अच्छे खासे ट्रेड को ख़राब करता है और किस तरह से False Breakout को समझने के बाद हम लोग एक ट्रेड को अपने डायरेक्शन में कैश कर सकते हैं, किस तरह से हम उसको अपने फेवर में यूज़ कर ले जाएंगे। क्योंकि अगर False Breakout हो रहा है तो दो ही चीज़ें होंगी, या तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, नहीं तो आपके डायरेक्शन में जाएगा। हमें वो सिम्टम्स, वो पॉसिबिलिटीज़ देखनी है कि कौन-कौन से ऐसे सिम्टम्स हैं जिस वजह से मेरा स्टॉप लॉस हिट हो सकता है, हमें वो समझना होगा। जिस तरह से अपना जो मेन टारगेट होता है, जो अपना मेन, अ, मकसद होता है एग्जीक्यूशन का, कि हम जो भी अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे, जैसे कि आज के सेशन में देखिए हमारा जो स्टॉप लॉस है आज का 1471.95, एंट्री हमने ली है 1474.4। मेरा जो पर्पस होता है, जो मेरा टारगेट होगा कि हमारा ये स्टॉप लॉस हिट नहीं होना चाहिए, यही हमारा सबसे बड़ा टारगेट होना चाहिए। हम लोग करते क्या हैं एक्चुअली कि जब हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया तो अब हमें कितना टारगेट मिलेगा, प्राइस ऊपर तक जाएगा, नहीं जाएगा, अरे ये तो बहुत छोटा टारगेट है, ये तो बहुत बड़ा टारगेट है। एक्चुअली टारगेट के विषय में सोचना ही नहीं होता है, हमें सारी मेहनत जो भी करनी है वो अपोजिट डायरेक्शन में करनी है। प्राइस में ऐसा कौन सा जोन है, ऐसा कौन सा एरिया है, या फिर ऐसा कौन सा प्राइस है जो कि स्टॉक को आज मुश्किल है कि वो प्राइस वो टच करे, वही हमारा स्टॉप लॉस बनेगा। बहुत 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 कम चांस है कि आज प्राइस 1471.95 पर ये लौट करके आए, ये नहीं आएगा वापस, बिकॉज कुछ इस तरह के सिम्टम्स इन्फोसिस हमें दिखा चुका है मॉर्निंग में। और अभी भी देखिए इसने अपने स्विंग से आपके सामने ही यहाँ से देखिए इसने एक टर्न लिया है अपसाइड की तरफ। अब हम लोग बढ़ते हैं इसके एनालिसिस की ओर। सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम पर इन्फोसिस के एनालिसिस करेंगे, after that lower time frame पर इन्फी के एनालिसिस करेंगे, एंड आफ्टर दैट हम लोग False Breakout को समझने की कोशिश करेंगे। अब पढ़ने पढ़ाने को तो बहुत सारे फैंसी फैंसी ब्रेकआउट्स हैं कि हम लकीरें बना दें और चार्ट्स पर हम बैक टेस्ट आपको करके दिखा दें, लेकिन उनकी सीमा है सिर्फ पढ़ने तक और पढ़ाने तक ही सीमित है। वो सिर्फ आपको अच्छे तभी तक लगेंगे जब तक हम उसका बैक टेस्ट करके दिखाएंगे। लेकिन ये जो चीज़ अभी हम आपको बताएंगे ना breakout से रिलेटेड, फेल्स False Breakout से रिलेटेड, ये वो ब्रेकआउट्स होंगे जिनका एक्चुअली मार्केट में आप यूज़ कर सकते हो। इस वक्त के प्रॉफिट्स देखिए अपने चल रहे हैं करीब 10,800 के अराउंड के प्रॉफिट्स चल रहे हैं। एंड अभी उम्मीद ऐसी है हमको कि प्राइस यहाँ से मे भी चांस है थोड़ा सा गिर करके हमारे एंट्री लेवल तक भी ये आ सकता है, लेकिन इतना कॉन्फिडेंस है कि स्टॉप लॉस हिट नहीं करेगा। आज अपना स्टॉप लॉस हिट नहीं होना चाहिए एंड प्राइस अपना डे हाई ब्रेक करने के बाद में कुछ ना कुछ मूवमेंट हमें देगा ही देगा।
सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज की अपनी एनालिसिस को। अब हम लोग शुरुआत करेंगे इसकी डेली टाइम फ्रेम से। डेली टाइम फ्रेम पर एक चीज़ याद रखें, अगर हम लोग False Breakout को समझने की कोशिश कर रहे हैं तो इसको बिल्कुल भी ये सोच करके ट्रीट मत कीजिएगा कि बहुत ही सिंपल है, क्योंकि ज़्यादातर चीज़ें जो पोर्ट्रे करने की कोशिश की जाती है ये तो बहुत आसान है, ये तो कोई भी कर लेगा, बहुत आसान है कोई भी कर लेगा, बट ये कोई भी कर लेगा और बहुत आसान के पीछे ना काफ़ी का, बहुत कड़ी मेहनत होती है। आप किसी भी विधा को ले लो, किसी भी आर्ट को ले लो, बहुत आसान होगा, लेकिन उस आसान तक, आसान पॉइंट तक पहुंचने के लिए आपको बहुत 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 मेहनत करनी पड़ती है। हमें लगता है कि ज़्यादातर लोग जो मार्केट में आकर के गायब हो जाते हैं, वो जाते नहीं, वो गायब आए और पता नहीं चलता कि कहाँ चले गए। हो सकता है इन्हीं कुछ फेजेस में आप लोग भी चल रहे हो, आप में से कुछ लोग चल रहे हो। ये पोर्ट्रे करते हुए आपने किसी को देखा कि ये तो बहुत आसान है ना, आप समझ लेना कि बहुत टफ होने वाला है आपके लिए। हम डेली टाइम फ्रेम पर जैसे रीडिंग्स कर ले रहे हैं या अभी आपके सामने जिस तरह से हम रीडिंग्स कर ले रहे हैं, आज से करीब डेढ़ या दो साल पहले ये सारी रीडिंग्स करना इतना आसान नहीं था हमारे लिए, हमें टाइम लगता था। ये चीज़ हम आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि आप समझो कि इसके पीछे कितनी प्रैक्टिस है और एक ही दिशा में होनी चाहिए प्रैक्टिस। अगर आपने प्रैक्टिस करने में कट्स किए, अभी आप स्टॉक्स पर करो, फिर आप ऑप्शन, ऑप्शन फ्यूचर में जाओगे तो, तो सिवाय बर्बादी का और कुछ नहीं रखा है। हमसे सीधे सीधे अगर कोई पूछेगा तो हम तो सिर्फ यही बोल देते हैं, ऑप्शन कर रहे हो आप कहीं के नहीं रहोगे। अगर उसके पहले की प्रैक्टिस आपने सही से नहीं की है। ऑप्शन करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप पहले इक्विटी में प्रॉफिटेबल बनो, प्राइस एक्शंस को समझो। मॉरल ऑफ द स्टोरी कि प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी होती है। अब हम अगर कोशिश कर रहे हैं False Breakout को समझने की, तो इसके पहले लॉजिकल है ना कि आप ब्रेकआउट्स को समझो। और अभी आपको breakout करने की तमीज़ नहीं है कि breakout अगर कोई स्टॉक कर रहा है तो हम उसको कैसे पहचानेंगे, और आप बढ़ रहे हो False Breakout की तरफ, तो ये तो बेवकूफ़ी हुई ना कि हमें ए बी सी डी नहीं आती है और अब हम उनसे सेंटेंस बनाने चल पड़े हैं। इसके लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि हम लोग सबसे पहले प्राइस एक्शंस को समझें, हम ब्रेकआउट्स को समझें, हम वॉल्यूम्स के साथ कैंडल्स की कॉम्बिनेशंस को समझें, जिससे कि ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन हो जाए। एक बार ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन आ गया, अब हमारे लिए हेल्प कर जाएगा False Breakout. अदरवाइज हमें कुछ नहीं आता और हम False Breakout की तरफ बढ़ेंगे तो False Breakout भी हमारे फेवर में ना जाकर के हमें नुकसान ही पहुंचाएगा, क्योंकि हम एडवांस्ड एनालिसिस करने की कोशिश कर रहे हैं बट जो बेसिक एनालिसिस है वही हमें नहीं आती। तो मेरी इन सारी बातों के पीछे का जो मतलब है कि हम कोई भी एक टॉपिक अगर पढ़ना चाहते हैं या उसको और इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो उसके पहले के सारे टॉपिक्स आपके क्लियर हों। एज ए स्कॉलर आप इस चीज़ को समझो, एज अ प्रैक्टिशनर आप इस चीज़ को समझो, वरना जो चीज़ अभी हमने कही कि बहुत आसान है कोई भी कर लेगा, हे कम हियर या शो मी योर प्रॉफिट, वो आता है ना एक ऐड आता है, हम नाम वगैरह नहीं लेते, लेकिन एक ऐड आता है, उसमें कोई बच्चा है, वो ग्यारह बारह साल का बच्चा है, शो मी योर प्रॉफिट, तो वो अपना आता है और पूरे डेढ़ दो लाख रुपए का प्रॉफिट, वो छोटा सा बच्चा और वो डेढ़ दो लाख रुपए का प्रॉफिट उसे दिखवाया जाता है कि दिखाओ, देखा बच्चे लोग भी कर लेते हैं। मार्केटिंग कुछ इसी तरह से काम करती है कि आपको वो सारी चीज़ें शो हो जाएं कि बहुत आसान है, बहुत आसान है। अगर आसान समझ करके आ रहे हो तो आप गायब हो जाओगे मार्केट। उतार चढ़ाव सारे आते हैं, डिप्रेशन आएगा, फैमिली से आप नकारे जाओगे, खुद के ऊपर गुस्सा आएगा, लॉस भी होगा, प्रॉफिट भी होगा, हंसी खुशी सब कुछ चलता है। मार्केट आपको रुला लेती है। ये सारे पेशेंस टेस्ट करने के बाद में मार्केट आपको वो देती है जो आप मार्केट से लेने आए हो, वरना यहाँ पर हज़ारों लोग रोज़ आते जाते रहते हैं। I hope कि जो चीज़ें हम क्लियर करना चाह रहे हैं वो आप समझ पा रहे होंगे। इक्विटी को सबसे पहले मास्टर करना, अगर इक्विटी को मास्टर करने से पहले आप किसी भी फील्ड में जाओगे काम करने के लिए तो सिवाय बर्बादी के, सिवाय नुकसान के कुछ भी हाथ नहीं लगता। ऑप्शन करने वाले रोते हैं बेचारे। एक काम करते हैं, सबसे पहले सारी मार्किंग्स को हम करते हैं रिमूव। हमें एक ऐसी लाइन ड्रॉ करनी है चार्ट के ऊपर कि जो आपका एज अ रेजिस्टेंस काम करता हुआ दिखाई पड़े। ये रेजिस्टेंस है। अब अगर हम बात करने जा रहे हैं False Breakout की, तो breakout कौन से लेवल से, किस तरह के breakout हमें चाहिए, तो हमें चाहिए एक ऐसा पॉइंट जहां पर मार्केट बार बार आकर के रुक रही है। क्योंकि वो रुक रही इस वजह से हमने उसको मार्क किया हुआ है। अब मार्क करने के बाद में प्राइस उसको अप साइड की तरफ ब्रेक करेगा या फिर उसके सपोर्ट को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करेगा। जरूरी है अगर हम लोग False Breakout को देख रहे हैं तो breakout करने के लिए हमारे पास एक सही लेवल का होना जरूरी है। तो ये लेवल तो सबसे पहले आपको निकालना आना चाहिए, इसके बाद तो हम लोग False Breakout पर जाएंगे। समझ में ना जो बात हम अभी बोल रहे थे कि अगर False Breakout को समझना है तो उसके पहले के सारे टॉपिक आपको क्लियर होने चाहिए। अभी तो हम सीधे False Breakout पर जाएंगे, बट ये याद रखना है कि सिर्फ False Breakout को समझ लेने भर से काम नहीं चल जाएगा। False Breakout हम लोग जिस पॉइंट से देख रहे हैं उस पॉइंट को ड्रॉ करना, उस पॉइंट पर किस तरह से एक्शन हमें लेने हैं, वहां पर वॉल्यूम्स के क्या क्राइटेरियाज फॉर्म होते हैं, वॉल्यूम्स को हम लोग कैसे देखते हैं, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए, तब आप कुछ ज़्यादा ही अच्छे से False Breakout को समझ पाओगे। अभी के लिए इन सारी चीज़ों को एक साइड में रखते हुए हम लोग सिर्फ और सिर्फ False Breakout को समझने की कोशिश करेंगे। अब देखिए एक हमारा ये लेवल है, यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि डेली टाइम फ्रेम पर प्राइस हमारा इस एरिया से नीचे में ट्रेड कर रहा है और यहाँ से जब जब मार्केट हमारी अप साइड की तरफ जा रही है ये वापस से देखिए नीचे की तरफ गिर रहा है, फिर से देखिए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, अगेन देखिए डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। यहाँ पर एक, एक जो चीज देखने वाली है कि प्राइस बेशक आपका रेजिस्टेंस से डाउन साइड की तरफ गिर रहा है, रेजिस्टेंस से डाउन साइड की तरफ गिर रहा है, रेजिस्टेंस से डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। अब आपने चाहे भले ही नोटिस ना किया हो, लेकिन एक चीज़ नोटिस करो कि प्राइस यहाँ पर अपने लोज को अप साइड की तरफ शिफ्ट कर रहा है। ये होते हैं price action, कि हम लोग प्राइस की साइकोलॉजी को, उसकी लैंग्वेज को समझें, प्राइस क्या हमें कहना क्या चाह रहा है, हमें क्या पोर्ट्रे करना चाह रहा है। प्राइस ने यहाँ से ही दिखा दिया कि ये अपने लोज को अप साइड की तरफ शिफ्ट कर रहा है और हाइज को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। यहाँ पर वॉल्यूम्स के क्या स्ट्रक्चर्स बनेंगे, अभी आप वॉल्यूम्स को देखोगे तो वॉल्यूम जब जब मार्केट आपकी स्विंग लो लगाएगी, स्विंग लो फॉर्म करेगी, आप देख लेना यहाँ पर आपको वॉल्यूम प्रीवियस स्विंग से हाइस के breakout करते हुए दिखाई पड़ेगी। हाइस से breakout का मतलब क्या होता है कि मान लीजिए प्रीवियस स्विंग के पास में यहाँ पर वॉल्यूम्स के breakout अगर हुए हैं तो ये जो नेक्स्ट स्विंग लगेगा ना, यहाँ पर भी आपको वॉल्यूम्स के breakout दिखाई पड़ेंगे इस तरह के। यहाँ पर भी आपको वॉल्यूम्स के breakout दिखाई पड़ते हैं। अगर वॉल्यूम्स के breakout हम लोग देख पा रहे हैं तो इसका मतलब कि वो जो स्विंग लगा है वो एक सही है। सही है का मतलब कि वो जो स्विंग लगा है, कई बार तो ऐसा भी होता है ना कि स्विंग तब लगता है जब हमारा स्विंग हाई ब्रेक हो चुका होता है। समझिएगा इस चीज को। जैसे कि एक स्विंग लगा, ये हाई लो हाई, यहाँ पर क्या हुआ, ये तीन पॉइंट्स देखो आप। सबसे पहला ये वाला एक लो लगाया, जस्ट इमेजिन कि ये वाला लो ये, इसके बाद में एक और लो लगा और ये लो अप साइड की तरफ शिफ्ट हुआ। अगेन देखिए यहाँ पर ये लो लगा और ये लो अप साइड की तरफ शिफ्ट हुआ, बाद में ये लो अप साइड की तरफ मूव कर गया, बट यहाँ पर मूव नहीं किया है। तो ये वाला स्विंग लो हमारा एक सही स्विंग लो है कि क्या हम इस स्विंग को एक सपोर्ट मान सकते हैं। यहाँ पर मदद हमें करती है वॉल्यूम्स, क्योंकि यहाँ पर ये स्विंग हाई ब्रेक हो गया है, अब हम इसे स्विंग लो कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन ये स्विंग हाई किए बगैर अगर मार्केट हमारा स्विंग लगा रही है, अभी ये स्विंग पर है, हाई ब्रेक हो गया या नहीं हमें नहीं पता, लेकिन जब ये स्विंग लग रहा है तो क्या हम ये चीजें समझ सकते हैं कि ये जो स्विंग लगा है अब ये ब्रेक नहीं हो सकता है, या फिर कम से कम ये स्ट्रॉन्ग स्विंग लो है जिसने अपने लोज को अपसाइड की तरफ शिफ्ट, शिफ्ट किया है। तो ये बनता है हमारा वॉल्यूम्स। वॉल्यूम्स के साथ कंफर्मेशन लेकर के जब आप काम करोगे ना तो फिर समझ में आएगा। I hope कि क्लियर हो रहा होगा धीरे धीरे। अब यहाँ से हम False Breakout को समझाना चाह रहे हैं, लेकिन अभी देखिए False Breakout पर हम पहुंचे नहीं, उसके नीचे नीचे ही हम, अ, कुछ ना कुछ क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं कि प्राइस अपने breakout की तैयारी कर रहा है। अब प्राइस जब इस तरह से रेडी होता है, इस तरह से मूवमेंट्स की तैयारी कर रहा होता है, तो बेसिकली होता क्या है कि प्राइस आपका हाई साइड की तरफ अगर breakout करता है तो ये breakout सर्वाइव, यहाँ पर ये सर्वाइव करेगा, बिकॉज प्रीवियस जितने भी स्विंग्स लगे हुए हैं मेरे, ये वाले, ये वाले और ये वाले, यहाँ पर भी वॉल्यूम्स के आपको बहुत ज्यादा ज्यादा ब्रेकआउट्स देखने को मिलेंगे। तो जब भी प्राइस अपना एक स्विंग लो क्रिएट करती है या फिर स्विंग हाई क्रिएट करती है, स्विंग लो क्रिएट करेगी या फिर अपना स्विंग हाई क्रिएट करेगी, स्विंग लो क्रिएट करेगी या फिर अपना स्विंग हाई क्रिएट करेगी, इस जगह पर बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं कि प्राइस जैसे ही अपने स्विंग हाई को हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेक करेगी तो ये breakout सर्वाइव कर जाएगा। अब इसके जस्ट आप अपोजिट आओ, एक ऐसा प्राइस स्ट्रक्चर जिसके स्विंग हाईज और स्विंग लोज पर वॉल्यूम्स नहीं आ रही हैं, और ये हम लोग लेटेस्ट थ्री टू फाइव स्विंग्स की वॉल्यूम्स की एनालिसिस करते हैं। थ्री टू फाइव स्विंग्स की वॉल्यूम्स की एनालिसिस करेंगे। सबसे लेटेस्ट जो स्विंग लगा होगा वहां पर वॉल्यूम्स की एनालिसिस होती है, प्राइस एंड वॉल्यूम्स दोनों की। अब यहाँ पर प्राइस ने एक स्विंग क्रिएट किया, वॉल्यूम्स के breakout हो गए। कई बार आपको दिखेगा कि वॉल्यूम्स आई ही नहीं है, वॉल्यूम्स नहीं है और प्राइस ने एक स्विंग हाई लगाने के बाद में एक अपने प्रीवियस स्विंग से रेजिस्टेंस ले लिया और नीचे की तरफ गिर गई मार्केट। यहाँ पर भी वॉल्यूम्स के breakout नहीं है। अगर वॉल्यूम्स breakout नहीं कर रहे हो, प्राइस हमें ये शो कर रहा है कि ये देखिए ये एक स्विंग लो लग रहा है, तो बहुत हद तक ये एक फॉल्स स्विंग होता है। इस केस में अगर प्राइस हमारा breakout करेगा, यहाँ पर अगर प्राइस हमारा breakout कर दिया ना, तो ये breakout सर्वाइव नहीं करता, ये री एंटर कर जाता है अपनी रेंज के अंदर। बहुत सारी चीज़ें जो हम बोलते ना, हो सकता है आपको किसी किताब में नहीं मिलेंगी, हो सकता है नहीं, I am sure कि आपको किसी किताब में नहीं मिलेंगी। किताबी दुनिया और लाइव मार्केट में जब हम लोग काम करते हैं ना तो ये दोनों बिल्कुल अलहदा हैं, बिल्कुल अलग हैं, आपको कोई कॉम्बिनेशन नहीं दिखाई पड़ेगा। आप डबल टॉप, ट्रिपल टॉप और फलाना ढिमकाना जितने भी इन्वर्टेड और असेंडिंग और सिमेट्रिकल फ्लैग व्लैग है ना, आप सब पढ़ लो और लाइव मार्केट में आकर के काम करो। लाइव मार्केट में काम करना, बैक टेस्ट करोगे तो, तो फिर तो कुछ भी आप कर दो, कुछ भी गंदे से गंदा सिस्टम भी आपको बहुत अच्छा प्रॉफिटेबल बना के चला जाएगा बैक टेस्ट अगर करोगे या फिर पेपर trading करोगे। रियल मार्केट में काम करोगे तो फिर आपको समझ में आ गई जितना भी पीडीएफ वगैरह बेची जाती है, जो भी आपको ट्रेडिशनल मार्केट समझाई जा रही है, एक्चुअल मार्केट में जब आप काम करने आओगे तो ये सब कुछ काम नहीं करता। साइकोलॉजी है, आपको साइकोलॉजी समझ में आनी चाहिए, कैंडल्स एंड वॉल्यूम समझ, और ये भी जो बातें हम बोले हैं सिर्फ ऐसा नहीं कि बस हम बोले ही जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें हम इतने दिन से जो मार्केट में एक्सपीरियंस कर रहे हैं वो आपके साथ हम शेयर करने की कोशिश करते हैं और बहुत मेहनत लगती है वीडियो वगैरह बनाने में। ये सारी नॉलेज आपको कहीं कोई, कोई नहीं देगा, कोई भी नहीं दे सकता। ये सब बनाने में, ये सब पढ़ाने में ना बहुत मेहनत लगती है। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बिकॉज इस तरह की वीडियो हम कोशिश ये करते हैं कि हम आपको प्रोवाइड करते रहें, जिससे कि आपकी trading स्किल और मजबूत हो जाए। और हमेशा से मेरा ये प्रयास रहा है कि गलत दिशा में जाने से हम आपको रोकें, ऑप्शन trading करने से रोकें। अगर मेरे हाथ में होता ना तो हम ऑप्शन trading सिर्फ उन्हीं के लिए, सिर्फ उन्हीं के लिए स्टार्ट रखते हैं कि जो इक्विटी में प्रॉफिटेबल है। अगर, अगर आप इक्विटी में प्रॉफिटेबल नहीं हो और इसके बाद में सिर्फ ऑप्शन है दुनिया के किसी भी सेगमेंट में जाकर के काम करने की कोशिश कर रहे हो तो आप सर्वाइव नहीं कर, ऐसा नहीं कि कोई भी सर्वाइव नहीं कर पाएगा, but 90% peoples will not survive, वो नहीं सर्वाइव करेंगे। तो ज़रूरी है इस मार्केट को बहुत अच्छी तरह से समझो, ये चाबी है, ये की है उस मार्केट तक काम करने की, उस मार्केट तक जाने की। अभी आपने ये देखा, अब हम लोग चलेंगे चार्ट्स के ऊपर और चार्ट्स पर हम कुछ चीज़ें आपको समझाने की कोशिश करेंगे। देखिए इसके पहले क्या करिएगा, देखिए इस पर आप हम अब इसको देखिए, यहाँ पर हम एक कैंडल मार्क करेंगे जो कि ये, ये हमने ग्रीन वाली कैंडल मार्क। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, अब इस ग्रीन वाली कैंडल के पास में क्या हो रहा है, यहाँ से एक स्विंग लगा, मार्केट सीधे नीचे, ठीक है। यहाँ पर देखिए स्विंग, स्विंग लो, अगेन देखिए एक स्विंग हाई लगा और मार्केट वहां से डाउन साइड का मूव इसने देखा है और फिर से देखिए breakout कर दिया। अब ये तो फेल breakout हुआ ना, मार्केट देखिए वापस से नीचे की तरफ आ गए और अगेन देखिए इतने दिन इस जगह पर कंसोलिडेट करने के बाद में प्राइस ने क्या किया ना, अपने लो को अप साइड की तरफ शिफ्ट किया है, अपने लो को अप साइड की तरफ शिफ्ट किया है, अपने लो को अप साइड की तरफ शिफ्ट करने के बाद में मार्केट ने यहाँ से देखिए अपने स्विंग को ब्रेक कर दिया ऊपर की तरफ। अब यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स किस तरह से हमारी मदद करती हैं, वॉल्यूम्स को समझना हम कर देते हैं वॉल्यूम्स को ऑन। एक ये स्विंग लगा, हमने क्या कहा था ना, वॉल्यूम्स के breakout कंपलसरी हैं, जरूरी होते हैं। प्राइस देखिए अप साइड की तरफ जा रहा है बट वॉल्यूम्स गिर रही हैं। यहाँ पर देखिए प्राइस ऊपर की तरफ गया, इस जगह पर भी देखिए वॉल्यूम्स गिर रही हैं लगातार और प्राइस हमारा एक स्विंग लगा रहा है ना। स्विंग लगाने के बाद में देखिए प्राइस हमारा ऊपर की तरफ गया, वॉल्यूम्स गिर रही हैं और प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है। अगेन देखिए यहाँ पर गिर, मार्केट गिर गई। अब यहाँ से देखिए वॉल्यूम्स के breakout होने स्टार्ट हुए हैं। जब जब देखिए वॉल्यूम्स के breakout नहीं हुए हैं, प्राइस ने स्विंग लगाया तो वो सर्वाइव नहीं कर पाया, वो नीचे की तरफ आ गया। इस जगह पर वॉल्यूम्स के breakout हो गए, है ना, यहाँ पर breakout हुए। अगेन देखिए प्राइस अपसाइड की तरफ गया, यहाँ पर भी देखिए वॉल्यूम्स के breakout हुए। यहाँ पर क्या हुआ है, इस वाले बेसिकली जो अपना स्विंग हाई लगा, इस जगह पर मार्केट गई है और यहाँ पर देखिए फिर से वॉल्यूम्स गिरने स्टार्ट हो गए, यहाँ तक वॉल्यूम्स हमारी गिरी हैं। आफ्टर दैट देखिए वॉल्यूम्स के इस जगह पर ब्रेकआउट्स हुए, और जब से ये वाले breakout हुए हैं हमारे, तब से market क्या कर रही है, अपने सपोर्ट्स को प्रोटेक्ट कर रही है पूरी तरह से। ये False breakout और एक सक्सेसफुल breakout दोनों के एग्जाम्पल आपके सामने हैं। जब जब प्राइस वॉल्यूम्स के साथ में आपके स्विंग्स को ब्रेक करता है, बहुत सारे केसेस में वो breakout आपका सक्सेसफुल breakout हो जाता है। और जब हम लोग काम करने जाएंगे ना market में, जब हम लोग रियल market में काम करते हैं, तो कोई भी आप फ्लैग व्लैग पैटर्न ले लो या फिर कोई भी सपोर्ट, अभी वो भी हम दिखाएंगे आपको ना, अभी वो भी दिखाते हैं, पहले इस चीज को समझ लो। तो यहाँ पर जितने भी स्विंग्स लगे ना अप साइड की तरफ, यहाँ पर market देखिए डाउन साइड की तरफ गिर गई है, इसने बिल्कुल भी सर्वाइव नहीं किया है। बट यहाँ पर जब से वॉल्यूम्स के साथ में प्राइस ने अप साइड की तरफ क्लोजिंग की, तब से देखिए market सर्वाइव कर रही है। अब यहाँ पर इसने अपना एक बेस बना लिया, सपोर्ट बना लिया, पहली चीज। दूसरा, अगर हम लोग वॉल्यूम्स के एनालिसिस कर रहे हैं तो कम से कम हमारे पास एक ऐसी जगह, एक ऐसा प्लेस होना चाहिए जहां पर, जहां पर हम लोग ये एनालिसिस करें, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि कहीं पर भी हम लोग एनालिसिस करने लग जाएंगे। अब ये वाला स्विंग जो हमने मार्क किया ना, इसके ऊपर देखिए प्राइस ने हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पर ब्रेकआउट्स दिखाया ना, ये वाला स्विंग था, हाई वॉल्यूम के साथ में breakout दिखाया और प्राइस हमारा सर्वाइव कर लिया। मतलब कि इस स्विंग को, इस स्विंग ने पूरी तरह से जितना भी वजन है वो सब संभाल लिया और प्राइस हमारा फिर अपसाइड की तरफ चला गया। फिर देखिए इस वाली कैंडल ने स्विंग लगाया है ना, अब इस स्विंग के ऊपर वॉल्यूम्स कौन सी है, ये वाली, इससे ज्यादा वॉल्यूम अगर, इससे ज्यादा वॉल्यूम अगर किसी भी कैंडल में नहीं आई, बहुत केस, बहुत सारे चांसेस ऐसे बनेंगे कि प्राइस हमारा सर्वाइव नहीं करेगा, वो नीचे गिर जाएगा, विच इज False breakout. अब देखिए आप ये मान करके चलो कि थर्टी, थर्टी नवंबर की कैंडल फॉर्म ही नहीं हुई है, वो बनी ही नहीं है। अब देखिए अगर ये कैंडल हमारी फॉर्म नहीं हुई है तो इसके पहले की कैंडल्स में क्या हो रहा था, क्या किसी ने क्लोजिंग करने की कोशिश नहीं की ऊपर, लेकिन कम वॉल्यूम आई, प्राइस हमारा नीचे गिर गया। यहाँ पर क्या हुआ, कम वॉल्यूम आई है, प्राइस हमारा नीचे गिर गया। यहाँ पर क्या हुआ, फिर से वॉल्यूम्स कम है, क्लोजिंग तो की ना, लेकिन वॉल्यूम्स तो कम है, लेकिन ये वाली जो वॉल्यूम आई है breakout हो गया, वॉल्यूम्स के breakout. अब यहाँ पर देखिए ये सर्वाइव कर लेगा। उसी दिन से हमारी इस हाई वॉल्यूम कैंडल के लो को market प्रोटेक्ट कर रही है, मतलब कि एक भी क्लोजिंग नहीं हुई है इस जगह पर। तो प्राइस क्या कर रहा है, यहाँ से सपोर्ट लेकर के अप साइड की तरफ जा रहा है। अप साइड की तरफ जाने के बाद में अब इसने क्या किया है कि अपने लोस को ऊपर की तरफ शिफ्ट कर दिया है ना, लोस को अप साइड की तरफ शिफ्ट कर दिया। अब अगर market को नीचे की तरफ जाना तो क्या करना होगा, अपने इन वाले सपोर्ट्स को तोड़ना होगा। लेकिन प्राइस अभी अपने रेजिस्टेंस को ही ब्रेक कर रहा है, लगातार अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक। अब यहाँ पर समझने वाली चीज़ क्या है कि ये जो भी हम लोग एनालिसिस कर रहे हैं, हाई लो वॉल्यूम ये वो जितनी भी एनालिसिस हम लोग कर रहे हैं ना, उसके लिए ज़रूरी हो जाता है कि मेरे पास एक ऐसा पॉइंट हो जहां से हम लोग अपनी रीडिंग शुरू करें। रीडिंग्स शुरू करने के पॉइंट्स बहुत मैटर कर जाते हैं, क्योंकि कहीं पर भी हम लोग रीडिंग्स नहीं कर सकते। अब मान लीजिए कि जहां भी मर्जी हुआ हमने ये लाइन पुट कर दी, अब यहाँ पर हम लोग अपनी रीडिंग करने लगे तब तो गड़बड़ हो जाएगा। या प्राइस हमारा यहाँ मूव कर रहा है और अपना पॉइंट ऑफ एक्शन यहाँ पर है और रीडिंग हम लोग इस जगह पर कर रहे हैं, जबकि करना चाहिए यहाँ पर, तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। तो एक पॉइंट ऑफ एक्शन का होना जरूरी है। जब वो पॉइंट ऑफ एक्शन फॉर्म होंगे हमारे, पॉइंट ऑफ एक्शन हम निकाल लेंगे, अब हम आगे की अपनी रीडिंग्स करेंगे। तो I hope कि यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। ये हम रीड कर रहे हैं, हम ट्रेड कर रहे हैं 8 दिसंबर को, और देखिए रीडिंग्स कहाँ से कर रहे हैं, पीछे से करते हुए चले आ रहे हैं। एक्चुअली आज मार्केट प्रीवियस डाटा के अकॉर्डिंग कहाँ पर सस्टेन कर रही है ये तो देखना जरूरी होगा। अब इस जगह पर क्या हो रहा है, अगर हाई वॉल्यूम कैंडल मेरी ये वाली है तो यहाँ से मार्केट क्या कर रही है, इस एक जगह से तो प्राइस अपने हाई के ऊपर क्लोजिंग, वापस देखिए लो पर आ गई। अब हमें ट्रेड कहाँ से करना है, जब जब प्राइस अपने हाई के ऊपर क्लोज करेगी हम इसको ट्रेड करते हैं। अभी देखिए हाई वॉल्यूम कैंडल आई नहीं, इससे ज़्यादा भी वॉल्यूम्स आई नहीं है, बट यहाँ पर वॉल्यूम्स के breakout हुए। यहाँ पर भी देखिए वॉल्यूम्स के breakout. तो जब जब इसके अंदर ग्रीन कैंडल आ रही हैं तो वॉल्यूम्स के breakout हो रहे हैं। मेरी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग आज भी एक ग्रीन कैंडल फॉर्म होनी चाहिए और कल से ज़्यादा 7 दिसंबर से ज़्यादा 8 दिसंबर और कल से ज़्यादा 7 दिसंबर से ज़्यादा आज 8 दिसंबर में वॉल्यूम आनी चाहिए और प्राइस अपने प्रीवियस इस वाली कैंडल के ऊपर क्लोज करना चाहिए। अभी क्योंकि प्राइस एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पर ट्रेड कर रहा है, इसका मतलब कि 1478.45 अभी भी प्राइस ने अपना एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस ब्रेक किया है विच इज़ 1477 और प्राइस का करंट रनिंग प्राइस जो चल रहा है 1478.95। समझ पा रहे हैं ना, यहाँ पर प्राइस ने एक मदर कैंडल को डेली टाइम फ्रेम पर क्लोज कर दिया ऊपर की तरफ। अगर मार्केट का थोड़ा सा भी साथ मिला ना तो आज का डे हाई चला जाएगा। कल से ज़्यादा तो आज में वॉल्यूम आनी ही आनी है, वॉल्यूम्स के breakout होंगे क्योंकि प्राइस को अगर ऊपर की तरफ जाना तो वॉल्यूम्स आने ही पड़ेंगे। और अभी समय क्या हुआ है, 12:48 हो रहा है, क्लियर है। और ये सारी एनालिसिस हम लोगों ने किस पर की है, डेली टाइम फ्रेम पर। और डेली टाइम फ्रेम पर ये सारी चीज़ें समझ में आ गई कि क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ क्या है। अब लोअर टाइम फ्रेम पर हमें क्या करना होगा, सिर्फ हमें कंफर्मेशन चाहिए अपने, हम लोग किस जगह पर अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करेंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर 1474 ये हमारा एंट्री का एरिया है और इसके जस्ट, अ, कुछ यहाँ पर स्विंग पर हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगा रखे हैं और हमने स्टॉप लॉसेस लगा रखे हैं 1471.90 यहाँ पर अपने स्टॉप लॉस है। सो अभी हम वेट करेंगे कि प्राइस का ये वाला जो स्विंग है ये निकल जाए, क्योंकि अगर अपना हाई भी मार्केट ने टच किया तो एक अच्छा आर आर रेशियो में देखने को मिलेगा अगर ऊपर की तरफ मार्केट निकलती है। और नहीं तो फिर अगर हाई के ऊपर क्लोज कर गई मार्केट, अगर ऊपर की तरफ गई, एक या दो ही कैंडल में बड़े टारगेट्स मिल जाएंगे जो कि एक्सपेक्टेड है। सो एंट्री के कंफर्मेशन हमें यहाँ से मिले इस वाले एरिया से। स्टॉप लॉस हमने 1471.90 पर लगा दिए हैं। अभी देखिए प्रॉफिट्स थोड़े बहुत कम हुए हैं क्योंकि प्राइस अपनी जगह से फॉल हुआ थोड़ा सा नीचे की तरफ आया है। सो 10,000 से प्रॉफिट कम होकर के करीब दो ढाई हज़ार रुपये कम हुए हैं, एट, एट थाउजेंड और सेवन थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है। लेकिन घबराने वाली इसमें कोई बात नहीं है, हमें कॉन्फिडेंस है अपनी एनालिसिस के ऊपर। हो सकता है एस एल हिट हो जाए, अगर एस एल हिट होता है तो फिर हो जाए, हम चुपचाप स्टॉप लॉस दे देंगे, नहीं तो फिर हम बीच में नहीं निकलेंगे डर के या घबराते हुए। हमें अपने टारगेट ही बुक करने हैं। सो थैंक्स एंड वेट करते हैं। <laughs> अब देखिए जिस तरह की अपनी एनालिसिस थी, अंदाज़ा था हमें कि प्राइस में भी चांस है कि थोड़ा सा फॉल होने के बाद में एक रिकवरी अप साइड की तरफ ही दिखा सकता है एंड डे हाई हमारा ब्रेक हो सकता है। सो अभी भी यही एक्सपेक्टेशन है हमारी कि प्राइस अपना डे हाई ब्रेक कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम्स काफ़ी अच्छे हैं। देखिए वॉल्यूम्स कौन करते हैं, ये देखिए अचानक से यहाँ पर देखिए कंफर्म कैंडल्स के काफ़ी सारे सिस्टम्स फॉर्म हो रहे हैं डेली टाइम फ्रेम पर, तो हमने आपको दिखाया था ये लोअर टाइम फ्रेम के अलग इसके अंदर में प्राइस एक्शंस बन रहे हैं। तो यहाँ पर प्राइस ने हाई लगाया और ये सेम हाई है, हाई लगने के बाद में प्राइस नीचे की तरफ गिरा। अब ये देखिए ये हाई ब्रेक हुआ और यहाँ पर वॉल्यूम्स के कॉन्टिन्यूसली breakout हो रहे हैं। याद होगा हमने मॉर्निंग में आपसे कहा था कि शुरुआत में जो कल की कैंडल फॉर्म हुई है डेली टाइम फ्रेम की, उस कैंडल से ज़्यादा आज में वॉल्यूम आनी चाहिए। तो देखिए वॉल्यूम्स आने भी स्टार्ट हो गए हैं और प्राइस एक एक करके तीन लाइन्स हमने बनाई, तीन के तीनों रेजिस्टेंस हैं। सो ये रेजिस्टेंस मार्केट ने ब्रेक किया और अब नेक्स्ट रेजिस्टेंस हमारा डे हाई का रेजिस्टेंस था। सो एक क्लाइमेक्स फॉर्म किया है मार्केट ने डाउन साइड की तरफ आते आते एक सेलिंग क्लाइमेक्स फॉर्म किया एंड इस क्लाइमेक्स के बाद से इसने रेजिस्टेंस को ब्रेक करना शुरू कर दिया। अब ये क्लाइमेक्स, रेजिस्टेंस, वॉल्यूम्स, रेजिस्टेंसेस के breakout और एक जो फील्ड breakout की हम बात कर रहे थे डेली टाइम फ्रेम पर देखिए हम आपको दिखाते हैं कि अभी हमने आपसे कहा था ये बड़ा टाइम लेता है कभी कभी। सो, अभी जो हमने आपसे एक, एक बात कही थी डेली टाइम फ्रेम पर देखिएगा कि यहाँ पर वॉल्यूम्स, अभी देखिए वॉल्यूम्स के breakout नहीं हुए हैं, लेकिन मार्केट एंड होते होते, ख़त्म होते होते आप देखना कि यहाँ पर वॉल्यूम्स के breakout होंगे। जैसे कि ये है ना सेवन दिसंबर की कैंडल, एट दिसंबर की कैंडल, बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन चांसेस है ये जो जो भी बंच बना हुआ है अपना कैंडल का, एक दो तीन चार, पिछले तीन या चार दिन की वॉल्यूम्स के breakout अभी हमें जो दिख रहा है ना तीन से जी, क्योंकि जिस तरह से वॉल्यूम्स आ रही हैं यहाँ पर कैलकुलेशंस के बाद में पिछले तीन या चार दिन से ज़्यादा की वॉल्यूम्स के breakout होने चाहिए, क्योंकि एक अच्छा रेजिस्टेंस मार्केट ने ब्रेक किया है और इन्फोसिस में भी चांस है कि अगले कुछ दिन तक ये आपको बुलिश मूव दिखा सकता है। तो आप इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो। एंड यहाँ पर जिस एक मदर कैंडल के breakout की बात बात हमने कही थी आपको, उस breakout को भी मार्केट ने पूरी तरह से फॉलो अप किया है, उसको फॉलो किया है। सो एक अच्छा मूव इन्फोसिस ने हमें दिखाया और प्रॉफिट से ज़्यादा मज़ा ये आता है कि <laughs> किसी भी ट्रेड को एग्जीक्यूट करने के बाद में या एग्जीक्यूशन के बाद में हमें एक कॉन्फिडेंस आता है, एक एक सेटिस्फेक्शन मिलता है कि जो चीज़ हम कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं मार्केट उसको सही साबित करती है। इस वक्त के प्रॉफिट्स देखिए कहाँ टेन थाउजेंड थे, कम होकर के करीब ये बिल्कुल ही चले गए थे हज़ार पाँच सौ रुपये के प्रॉफिट तक हमको मार्केट ने दिखाया था। इसके बाद से देखिए करीब पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास का प्रॉफिट अपना चल रहा है। सो वेट करेंगे एंड यहाँ पर जो भी अपना प्रॉफिट होगा हम इसे बुक करके मार्केट से बाहर की तरफ निकल जाएंगे। तो बड़ी कैंडल्स हो सकता है थोड़ा सा रिट्रेसमेंट मार्केट हमें डाउन साइड की तरफ देखा है और अप साइड की तरफ जाकर के हमें एक अच्छा टारगेट दे सकते हैं। फिलहाल जो भी रहेगा हम जहाँ पर भी हमें प्राइस मिलेगा वहाँ से हम बुक करेंगे। एंड आज का वीडियो हम लोग यहीं पर क्लोज करते हैं। Thanks, goodbye and we'll meet again.